बूर्णिंग स्टुडेंट्स कैसे आप सब उमिद है अच्छी होंगे आज हम अपना चैप्टर नमबर टू शुरू करेंगे और चैप्टर का नाम है रिलेशन एन फंक्शन्स रिलेशन्स एन फंक्शन तो पहले तो हम इसकी इंटरॉड़क्शन ले लेते हैं क्या होते हैं हमारे डिलेशन ठीक है और फिर हम आगे जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम फंक्शन की बात करेंगे relation जैसे general हम क्या करते हैं कि इसमें कोई special कोई mathematical वी में अगर ना जाएं relation क्या होता है जैसे कि एक घर है घर के अंदर son father mother, sister, brother सबका आपस में क्या होता है relation होता है खीके ना सभी का आपस में क्या होता है relation होता है अगर मैं son की बात करूँ तो son का father के साथ होता है relation son का mother के साथ भी होता है ऐसे ही brother, sister and so on तो जैसे कि मैं ये लिख रहा हूँ जैसे son, father relation को हम इस form में लिखते हैं और ये जो son है और father है ये क्या है हमारे ये हमारे होते है element ये हमारे होते हैं element बोलेंगे या फिर हम यहाँ पर इनको component बोलेंगे ठीक है जैसे मैं number की बात करता हूँ 1,2 ये क्या है 1 और 2 क्या है हमारे element और component ठीक है और इस तरह से जैसे हम bracket में इनको लिख रहे हैं ये जो हम bracket में लिख रहे हैं इसको हम बोलते हैं order pair में आगया कि क्या है कि एक pair of object या element जैसे कि मैंने 2,4 लिखा ये क्या है हमारा order pair ठीक है ये क्या होगा हमारा first element इसको हम first element बोलेंगे और ये second element अब इनका अपस में क्या relation है जो four है वो two का क्या है double या हम four कह सकते हैं कि four two में two plus करते हैं तब भी four आ गया तो यानि कि four इसका double भी हो सकता है और इसमें two plus करने पर भी four आ गया तो two और four का आपस में ये relation बन गया तो आपको पता चल गया है relation लिखने के लिए हमें एक तो order pair का यूज़ करना होगा और इसके अंदर क्या होने चाहिए two elements होने चाहिए clear है अगर मालो हमेरे पस two order pair है जैसे a, b और मैं equal लगा दूँगा c, d तो अगर बीच में equal का sign है तो मेरे जो element होंगे first, first के equal होगा और second, second के equal होगा मैं कह सकता हूँ a equal to c और b equal to d होगा तो अब हम बात करते हैं partition product of two set हमने क्या लिया let a and b non empty set तो हम इनका जो partition product होगा कैसे लिखेंगे हम a cross b तीक है a cross b is the set of all order pair तीक है किस फ़र में होगे वो a, b में such that जो हमारा a होगा यह किसको बिलोंग करेगा first वाले capital a को b किसको बिलोंग करेगा second वाले capital b को तो यह हमारी क्या है partition product of two set अब इसको आगे लिखेंगे कैसे अब इसको लिखने के लिए आप a cross b तीक है set की फ़र में पहला तो होगा order pair a, b ठीक है पहले तो आप इसको pair के अंदर लिखेंगे a, b फिर आप यह बताएंगे कि a किसको बिलोंग कर रहा है capital a को small b किसको बिलोंग कर रहा है capital b को तो यह हमने इनको set की form में लिख दिया तो हमें एक example भी ले ले लेते हैं जैसे कि let मैंने a ले लिया two four, six b मैंने ले लिया x, y अब मुझे क्या करना है कि इसको relation की form में लिखने तो two है तो two का किस किस के साथ है x के साथ भी होगा y के साथ भी होगा ऐसे ही four four का x के साथ भी होगा y के साथ भी होगा फिर six की बात कर लेते हैं तो six का x के साथ भी होगा y के साथ भी होगा मलब हर element का दूसरे set के हर एक element के साथ क्या होगा relation होगा और उसको किस form में लिखेंगे pair की form में देखें, जिन्दगी में, लाइफ में हर बंदे का किसना किसी के साथ relation होता है अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं, तो स्कूल में क्या होता है, आपका दूसरे स्टूडेंट्स के साथ relation है अपने टीचर के साथ relation है, ठीक है ना, प्रिंसिपल के साथ relation है तो सभी के साथ आपका relation है, आप कहीं भी चले जाएं अगर अपने देश में हैं, तो आप सभी क्या होंगे इंडियन्स होंगे, भारती होंगे, आपस में आपका एक देश में है तो वो relation है, तो आपके पास दो set होंगे दोनों set में हर एक element का, दूसरे के हर एक element के साथ एक pair होगा, एक relation होगा अब number of pairs होंगे, वो कैसे आप नहीं का सकते है जैसे कि आपके पास एक A set है, 1,2,3 B set है आपके पास, 4,5,6 तो मुझे ये बताना है कि A और B का जो relation होगा, उनका क्या number होगा जैसे इसके अंदर 3 element यूज हो रहे हैं, इसमें भी 3 तो 3,3 is a 9, ठीक है? ऐसी मालो किसी के अंदर पहले में 2 हो रहे हैं, दूसरे में 3 तो number of relation कितने बनेंगे, number of pairs कितने बनेंगे? 2 into 3, 6, तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं अब कुछ question करते हैं हम exercise 2.1 के ताकि आपको और अच्छे से clear हो, कि question कैसे करेंगे हम? जैसे हम first question की बात करें, तो यहां पर हमें कहता है कि x upon me 3, plus y, comma y minus 2 upon me 3, is equal to 5 upon me 3, 1, 3 तो आपको two pairs दी होएं और बीच में equal का sign तो जैसा मैंने आपको बताया है, कि जो first element होगा, वो दूसरे pair के first cake को लोगा यहां जो second होगा, दूसरे में second cake को लोगा तो मैं क्या करता हूँ यहां पर? x upon me 3, 1 उधर जाकर minus होगया हैलसियम लिया, solve किया 2 by 3 x by 3 equal to 2 by 3, तो x की value यहां से 2 आगी अब यहां चलते हैं, तो minus 2 by 3 उधर पलस हो गया एलसियम लिया, 3 by 3, कट के 1, तो y की value 1 हमारा answer आगया, x equal to 2 and y equal to 3 तो अगर बीच में equal का sign है, तो first element को दूसी तरफ first के, यह second element को दूसी तरफ second के equal कर दो जो भी unknown terms है, वो आप निकाल लेंगे question number fifth exercise में, if set a, क्या दिया हुए हमें 1, minus 1 और हमें कहता है कि आपको relation निकालना है a relation का a relation b, a cross a cross a तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमारे पास a की value 1, minus 1 है, तो मैं क्या करता हूँ, जो a है, a का a के साथ relation निकालता हूँ, तो मैं इनको इस तरह से लिख लेता हूँ, अब इस 1 का, दुनों के साथ, 1,1, 1, minus 1, अब इस minus 1 का, minus 1,1, and minus 1, minus 1, तो यह हमने a relation a निकाल लिया, अब हमें a relation a relation a निकालना है, ठीक है, तो मैं अब क्या करूँगा, यह a को मैं लिख लेता हूँ, 1, minus 1 relation, दूसरा सेट क्या बन गया पेयर, 1,1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, अब यहाँ पर, इस 1 का, इन चारों के साथ बनेगा, तो 1, 1, 1, minus 1, 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, ठीक है, मैंने इस 1 का, इन चारों के साथ बना दिया, अब minus 1 का, नेक्स्ट, minus 1, 1, minus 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 1, यह सेट की फों में आ गया, तो यहनी आपके पास अगर A सेट है, तो आप A क्रों से भी निकाल सकते हैं, पहले आप A क्रों से निकाल लो, उसका जो भी आएगा पेयर, बाद में उसका A के साथ आप निकाल लेंगे, ठीक है तो आगे बढ़ते है Next question number 9 हम देखते हैं इसमें हमें A के जो number मतलब number है set का वो 3 है number of element B में है 2 और फिर कहता है कि इसके अंदर X,1, Y,2, Z,1 are in A relation B हमें कहता है कि find A and B A and B आपने निकाल ले है तो आप पहले यह देखें कि जो A है वो क्या होगा हमारा first element वो क्या होगा है आपर X, Y, Z solution A क्या हैगा X, Y, Z B क्या होगा हमारा second second में क्या-क्या use हो रहे हैं 1, 2, 1 यानिके 1, 2 X, Y, Z यह तो बिलोंग कर रहा है A को 1, 2 बिलोंग कर रहा है B को तो यह हमारा answer आगया A और B तो हमने एक example लिखा हुआ है कि जिसके अंदर एक A set है एक B है, एक C है और एक D है तो आपके पास 4 set है और हमें कहता है कि A relation B का intersection C relation D C cross D इसका intersection निकाले है और इसके equal और इसके equal A intersection C relation B intersection D तो सबसे बहले हम क्या करते हैं इसके अंदर यहां पर A relation B यह निकालते हैं तो 1 का सबी के साथ 1, 2, 1, 3, 1, 4 ठीक है अब इस 2 का 2, 2, 2, 3, 2, 4 अब 3 का 3, 2, 3, 3, 3, 4 यह हमने A relation B निकाल लिया अब C का D के साथ तो पहले तो यहां 1 का 2, 4, 5 फिर 3 का 3, 2, 3, 4, 3, 5 फिर 4 का निकालेंगे हम 4, 2, 4, 4 4, 5 यह हमने A relation B, C relation D निकाल लिया अब इसमें क्या करना है कि हमें इनका intersection लेना है तो intersection में क्या क्या कॉमन आ रहा है 1, 2 1, 4 को आ रहा है और आगे बढ़ते हैं तो यह 3, 2 आ गया ठीक है? और आगे देखें यह 3, 4 3, 4 और कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा A relation B, intersection C, relation D यह क्या आगे हमारे पास? 1, 2 1, 4 3, 2 2, 3, 4 तो यह 4 पेर आ गये हैं हमारे पास अब हम आगे चलते हैं अब राइट हैंड साइड के लिए हमें A intersection C निकालना पड़ेगा 1, 3 आ गया B intersection D निकालना पड़ेगा यह 2, 4 आ गया अब हमें क्या करना है? इनका intersection निकाल लिया अब इनका relation निकालना है तो उसके लिए 1 का 2 और 4 के साथ पेर फिर 3 का 2 और 4 के साथ पेर ठीक है? अब दोनों साइड सेम आ गये हैं देखो यह 1, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 4 1, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 4 तो हम कह सकते हैं कि Left hand side equal to Right hand side तो आज हमने relation के बारे में पढ़ा ठीक है? जो pairs है order pair बोलते हैं जिनको ठीक है? उसके बारे में पढ़ा और relation के अंदर कितने pair बनते हैं ठीक है? number of pairs बनते हैं relation में उसके बारे में पढ़ा तो exercise 2.1 के हमने question भी की हैं तो इनकी practice करें ज्यादा से ज्यादा practice करें ठीक है? कोई भी आपकी queries हैं तो आप मुझे mail भी कर सकते हैं मेरी mail ID पर तो आज का topic अच्छा लगा होगा तो channel को like, share और subscribe करना मत भूले जय मात अदी